जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro aaj। और आज हम चर्चा करेंगे कि नेगेटिव ऊर्जा को ख़त्म करने के स्पेशल उपाय के बारे में चर्चा करेंगे कि नेगेटिव ऊर्जा कैसे ख़त्म हो सकती है और नेगेटिव ऊर्जा के संकेत क्या हैं, इसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। यदि देखिए, पहले हम नेगेटिव ऊर्जा के संकेत के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला संकेत जो नेगेटिव एनर्जी का होता है कि आपके कान में कोई हमिंग की साउंड आना, यानी कि आप घर में हैं या ऑफिस में, अगर आपके कान में शू शू की साउंड आ रही है तो कह लीजिए कि कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी आपके अंदर प्रवेश कर रही है जो कि आपका नुकसान करेगी, पहला चीज़। दूसरा चीज़, घर के अंदर अचानक आपके घर के अंदर डिवाइसों का ख़राब हो जाना, घड़ी का अचानक रुक जाना, अचानक उसी अगले दिन 2-3 दिन के अंदर बहुत सारी घटनाएं हो जाना, यानी कि कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी आपके घर में है। हर बार त्यौहार के दिन आपके घर में अगर क्लेश होता है या बहस हो जाती है, बार त्यौहार के दिन <clears throat> नवरात्रे आते हैं, दीपावली आती है, rakshabandhan होती है और घर के अंदर बार त्यौहार के दिन क्लेश हो जाता है, तो समझ लीजिए आपके घर के अंदर नेगेटिव ऊर्जा है। यदि आपने अच्छा कपड़ा पहन लिया या किसी दिन नए कपड़े पहन लिए, आप बहुत सुंदर लग रहे हैं और उसके उसी दिन आप बीमार हो गए या आपकी कोई चीज़ चोरी हो गई, तो समझ लीजिए आपके ऊपर कोई ना कहीं नेगेटिव ऊर्जा होती है और नेगेटिव ऊर्जा का आपके ऊपर प्रभाव है। पहले तो ये है कि नेगेटिव ऊर्जा को जानने और ख़त्म करने के लिए हमें नेगेटिव ऊर्जा यानी कि ऊर्जाओं का पूरा का पूरा हमें जानकारी होनी चाहिए कि ऊर्जा कितने प्रकार की होती है। ऊर्जाओं का ज्ञान हमें लेना पड़ेगा सबसे पहले। तो ऊर्जाओं के ज्ञान में देखिए, ऊर्जाएं जो हैं तीन प्रकार की होती है विज्ञान के अनुसार। पहली ऊर्जा होती है ब्रह्मांडीय ऊर्जा, यानी कि जिसने ब्रह्मांड की उत्पत्ति की है, जिसने ग्रह बनाया है, सूर्य को बनाया है, चंद्रमा को बनाया है, पेड़ पौधे को बनाया है, जो कि विस्तार कर रही है, वो होती है ब्रह्मांडीय ऊर्जा। दूसरी ऊर्जा होती है सकारात्मक ऊर्जा, यानी कि पॉजिटिव एनर्जी। और पॉजिटिव एनर्जी क्या होती है ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तीसरी ऊर्जा होती है नेगेटिव एनर्जी, और नेगेटिव एनर्जी क्या होती है इस बारे में भी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये तीन प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं। अब इनको दूर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके संकेत मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं। देखिए, सबसे पहला चीज़, आप नेगेटिव को ऊर्जा को दूर करने के लिए पहला उपाय है आप पिरामिड से कर सकते हैं रेमेडी। पिरामिड को कहा जाता है पॉजिटिव ऊर्जादायक कहा जाता है। और वैज्ञानिकों ने भी कई प्रकार के शोध पिरामिड को लेकर किए हैं और वैज्ञानिकों का भी ये दावा है कि पिरामिड को रखने से ऊर्जा को तब्दील किया जा सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं कि पिरामिड का प्रयोग कर सकते हैं, चाहे आप चांदी का लो, कॉपर का लो, चाहे आप तांबे का लो। और खासकर आप लोग क्या करते हैं कि शीशे का पिरामिड नहीं लेना चाहिए, स्फटिक का पिरामिड नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो ऊर्जा का ना तो सुचालक है ना कुचालक है, तो उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है आपको। आप लीजिए या तो सोने का लीजिए या चांदी का लीजिए, नहीं तो आप धातु किसी ना किसी धातु का आपको पिरामिड लेना है, तभी आपको रेमेडी अच्छा फल मिलेगा। याद रखिएगा, पिरामिड को यदि आप पूर्व दिशा की ओर रखते हैं घर के अंदर तो उन्नति होती है। पिरामिड को यदि आप उत्तर दिशा में रखते हैं तो धन में वृद्धि होती है। पिरामिड को अगर आप पश्चिम दिशा में रखते हैं तो मांगलिक कार्यों में उन्नति होती है। बहुत बार हमारे घर में मांगलिक कार्य नहीं हो पाते, तो ऐसे में उत्तर दिशा में पिरामिड रखना चाहिए। पिरामिड को अगर आप दक्षिण दिशा में रखते हैं तो जितनी भी बाधाएं हमारे कार्य में हैं वो खत्म हो जाती है। दूसरा उपाय आप कर सकते हैं पंचमुखी हनुमान जी की फोटो से। पंचमुखी हनुमान जी जिनके 5 मुंह होते हैं वाली फोटो आपको लानी है। अगर आप उन पंचमुखी हनुमान जी को घर के अंदर पूर्व या उत्तर दिशा में लगा देते हैं तो धन में वृद्धि होती है। और यदि पंचमुखी हनुमान जी को आप दक्षिण या पश्चिम दिशा में लगा देते हैं तो बुरी नज़र, आधा अला बला व्याधि करा कराया ये सारा का सारा कट जाएगा। तो आप पंचमुखी हनुमान जी के भी प्रयोग कर सकते हैं। तीसरा है किसी भी प्रकार का यंत्र। हमारे भारतीय सभ्यता के अंदर 3 यंत्र बड़े प्रचलित हैं, एक तो लक्ष्मी यंत्र, श्री यंत्र और कुबेर यंत्र। चाहे तो आप तीनों लगा सकते हैं। यदि आप लक्ष्मी यंत्र, कुबेर यंत्र, श्री यंत्र को पूर्व की ओर लगाते हैं तो आप नौकरी में उन्नति चाहते हैं या एजुकेशन कर रहे हैं तो एजुकेशन में उन्नति चाहते हैं तो आपको रिजल्ट नज़र आएगा। और अगर आप पश्चिम में इसको लगा देते हैं इन तीनों यंत्रों को, तो भूमि से रिलेटेड कोई भी काम है, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई काम नहीं बन रहा है तो आपका बनने लग जाएगा। यदि आप उत्तर की दिशा में इनमें से कोई सा भी लक्ष्मी, कुबेर, श्री यंत्र में से कोई सा भी यंत्र लगा देते हैं तो परिवार के अंदर अगर आपकी उन्नति नहीं हो रही है, परिवार में संतान नहीं बन पा रही है या संतान में वृद्धि नहीं हो पा रही है, संतान खंडित होती है, परिवार में बच्चा गलत संगत में पड़ा है, तो आप लगा आजमा के देखें, उत्तर की ओर आपको लगाना है तो आप परिवार के अंदर जो भी कष्ट बाधा अला बला चल रही है वो दूर हो जाएगी। यही यंत्र को आप दक्षिण दिशा में अगर आप लगा देते हैं तो आपके स्वास्थ्य के अंदर जो बाधाएं चल रही है या स्वास्थ्य के अंदर कोई ना कभी ना कभी बीमार रहते हैं या स्वास्थ्य के अंदर बीपी की प्रॉब्लम है या बुद्धि की प्रॉब्लम है या कोई भी हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो दक्षिण में आप यंत्र लगाएंगे तो आपको लाभ होगा। अब इन तीनों चीज़ों को आप लगा तो सकते हैं, इनको चार्ज भी करना होता है, तो आपको 15 दिन में इन पे गंगा जल थोड़ा छिड़कना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप किसी भी चीज़ को आपको अगर आप लगा देते हो तो उसको परमानेंट अगर आपको असर चाहिए तो हमें पॉजिटिव एनर्जी वाली चीज़ उसमें डालनी पड़ेगी। यानी कि चाहे आप पिरामिड लगाते हैं, चाहे आप पंचमुखी हनुमान जी लगाते हैं या लक्ष्मी कुबेर या श्री यंत्र, कोई सा भी यंत्र लगाते हैं, तो हर 15-20 दिन में उसको गंगा जल से छिड़काव करते रहें। याद रखिए, गंगा जल की बूंदें उस यंत्र में डालते रहें हर 15-20 दिन में। ये चीज़ आप करना भूल जाते हैं। आप यंत्र तो लोग ज़रूर लगाते हैं घर के अंदर, आप लगाते भी हैं, उसका बेनिफिट भी मिलता है, लेकिन उसकी पॉजिटिव एनर्जी भी बरकरार रखनी पड़ती है। तो उसकी पॉजिटिव एनर्जी को बरकरार रखने के लिए 15-20 दिन में आप जो है गंगा जल छिड़कते रहें। कोशिश करें आप गंगा जल भी आपको कैसा लेना है ये याद रखिएगा। कोशिश करें कि गंगा जल आप खुद ही कैन में भरें तो ज़्यादा अच्छा है। आप दुकान से गंगा जल रहेंगे, हो सकता है वो गंगा जल ही ना हो, इसलिए आपको असर नहीं आएगा, बहुत बार होता है ऐसा। या हो सकता है कि गंगा जल मिक्स जल हो, शुद्ध जल ना हो, तो उससे भी असर नहीं आएगा। प्योर गंगा जल होना चाहिए। इसलिए गंगा जल या तो आपके निकट कोई रिश्तेदार गए हों तो आप विश्वास कर लेना, या खुद आप गंगा जल भरेंगे और उससे आप उपाय करेंगे तो आपको रिजल्ट दिखाई देगा। तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबा दें। जय माता दी।